Question number 3 है, कहता है प्रूफ करो del F R is equal to F dash R into R unit vector over R। Left hand side हम ले लेते हैं इसकी, डेल एफ आर, ठीक है। अब डेल हमने ऑपरेट करना है एफ आर के ऊपर, तो डेल ओवर डेल एक्स, इसका मतलब यही होता है ना, into I unit vector del over in partial y into j unit vector partial over partial z k unit vector। यहाँ क्या आ जाएगा, F R F R F R। अब इसका हल कैसे आएगा, ये एक फंक्शन है, इस फंक्शन का डेरिवेटिव इंटू जो आर है ना उसका एक्स के लिहाज से पार्शियल डेरिवेटिव, एफ का एफ डैश are और फिर आर का वाई के लिहाज से डेरिवेटिव, एफ डैश are और फिर आर का partial with respect to z into k। अब ये आर है क्या, आर एक Vector है, ठीक है, उसको हम लेट कर लेते हैं यहाँ पे कि जो आर होता है वो बराबर है एक्स आई जमा वाई जे जमा जी के, ये इसके इक्वल होता है। अब हमें क्या चाहिए इसका partial x partial y partial z r का। अब अगर हम इसकी मैग्नीट्यूड लें ना तो वो बराबर होगी आर। मैग्नीट्यूड में क्या होता है, एक्स कंपोनेंट का स्केयर, वाई कंपोनेंट का स्केयर और जी कंपोनेंट का स्केयर। अब हमें इसका एक्स के लिहाज से पार्शियल डेरिवेटिव चाहिए, पार्शियल are और पार्शियल एक्स। ये जज़र है ना, पावर होती है 1/2, पावर साइड पे, पावर में से एक माइनस करेंगे, पावर में से एक माइनस करेंगे ना, 1/2 में से 1 माइनस करेंगे तो -1/2 आ जाएगा। और फिर x के लिहाज से आ जाएगा 2x, बाकी सारे हो जाएंगे 0, y भी कांस्टेंट है और z भी कांस्टेंट। तो यहाँ से क्या निकलेगा, 2 2 से कट जाएगा, ऊपर आएगा x, ये -1/2 है, नीचे जाएगी तो जज़र वापस बन जाएगा +1/2, ठीक है जी। अब ये तो आ जाएगा x, और ये तो देखें ना r के बराबर नहीं है, यहाँ r आ जाएगा, तो partial r over partial x का क्या आ गया, x over are. इसी तरह अगर हम y का लेंगे, हम यहाँ लिखेंगे सिमिलरली सिमिलरली अगर हम y का लेंगे ना पार्शियल, तो ऊपर आ जाएगा y और नीचे आ जाएगा r। और इस तरह z के लिए जब लेंगे partial r over partial z, तो ऊपर आ जाएगा z और नीचे आ जाएगा r। ठीक है, ये बन गई हमारी वैल्यूज़। इनको हम क्या करेंगे, यहाँ पर दर्ज कर देते हैं यहाँ पर। तो f dash are common ले लो चाहे सब में से, तो बाकी इसकी वैल्यू आ जाएगी x over r into I unit vector, और दूसरे के लिए हमने बनाई है, ठीक है, ये y over r into j unit vector, और तीसरे के लिए बनाई है z over r into k unit vector। नीचे से r भी कॉमन आ रहा है, बाहर ले आए, बाकी आएगा एक्स आई जमा वाई जे जमा जी के। और ये तो हमने ये Vector लेट किया हुआ है, इसकी जगह यूनिट यानी उसका Vector आ जाएगा। यही हमने प्रूव करना था, यही हमारी राइट हैंड साइड है। अब इस सवाल को हम ऐसे भी कर सकते हैं, ये देखें ये Vector आ गया, इसकी मैग्नीट्यूड ये इसके इक्वल होती है ऐसे। टेकिंग स्क्वायर हम बहुत साइड्स करेंगे जदर ख़त्म हो जाएगा। Are partial x लेना है ना, पावर साइड पे पावर में से एक माइनस are का एक्स के लिहाज से partial r over partial x, और एक्स स्क्वायर का 2x, तो ये आ जाएगा 2r equal to 2x। 2 2 से कैंसिल करें, आर उधर जाकर बाद में डिवाइड कर दें, तो ये पार्शियल are का एक्स के लिहाज से एक्स ओवर are आया। इसी पैटर्न को हम देखते हुए आप इसको हल भी कर सकते हैं, या आप कहेंगे जैसे ये निकला है एक्स के लिहाज से एक्स ओवर are आया है तो वाई के लिए वाई ओवर are आएगा, जी के लिए जी ओवर are आ जाएगा। ठीक है जी, तो ये वैल्यूज़ इस तरह निकल जाएंगी। ये हमारा फार्मूला है, इसके अंदर दर्ज किया हमने डेल ऑपरेटर एफ आर पे करना था। अब आर का पता ही नहीं, आर बराबर होता है x I y j z k। इसका हमने लेना है पार्शियल डेरिवेटिव एक्स के लिहाज से, वाई लिहाज से, जी लिहाज से। क्यों? क्योंकि हमने डेल ऑपरेटर फाइंड करना है इसके ऊपर, और डेल में एक्स वाई जी तीनों को पार्शियल डेरिवेटिव चाहिए होता है, तो वो उधर साइड पे फाइंड कर लेने हैं और उस पर फार्मूला अप्लाई कर देना है। एफ आर के लिए एफ डैश are और फिर आर का partial r over partial x into I unit vector, और फिर एफ आर का वाई के लिहाज से फंक्शन का डेरिवेटिव, और फिर आर का वाई के लिहाज से फंक्शन का डेरिवेटिव, फिर जी के लिहाज से। एफ डैश are common हो गया, इनकी वैल्यूज़ यहाँ से हमने जो निकाली हैं वो दर्ज कर दी यहाँ पे। नीचे से आर कॉमन हो गया, बाकी हमारा Vector निकल गया, इसकी जगह हमने आर रख देना है। ठीक है।